हारू फिक्स सैमसंग नौट फाइफ बेटरी स्लो चार्जिंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों स्वागर अब सभी का थिकराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवास में बेटरी स स्लो चार्जिंग प्रॉब्लम सॉल्फ के से कर सकती हैं अगर दोस्तों आपके जो बेटरी हैं काफी जादा स्लो चार्ज हो रहा है ठीक है अगर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा यहाँ पर दोस्तों सॉलुशन्स और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पेसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा चल सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्तों पीन डेमेच हो जाते हैं तब आपका चार्जिंग स्लो हो जाते हैं चार्जिंग करते हैं अगर आप गेमिंग करते हैं तब भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम होगा स्टरिंग काफी जड़ा स्लो होगा और सारे सब में बेटरी आपका डेमेच हो जाएगा उसके बाद हमेशा चार्जिंग जो होती रहेगा तकार्जिंग करते हैं तो को आपको एवोइड करना है उसके बाद आपका कनेक्शन जैसे की वाइफाइ ब्लूटूट या फिर मोबाइल डेटा मोबाइल होट स्पोर्ट लोकेशन अगर यह सब एसी ओन पड़ा हुआ है बीना मतलब के तो आपको यह सब भी बंद करना होगा और यह चेक करना होगा कि आपके मोबाइल पे ऐसा कोया शिकता नहीं है जो की बेड अप्लिकेशन आपकी मोबाइल बैटरी को कॉन्जयूम कर रहा हो ठीक है तो उस एपक्लीकेशन को आप ड्यलेट करें अगर कोई ऐसा एपलिकेशन ने जो कि आनूनन वेबसःट से इंस्टोल किया हुआ है जो की मोबाइल इस पेस को भी फ्री आप करें मोबाइल डिवाइस के जो कैशे उनको भी क्लियर कीज़े फाइल मेंचर पी आपको कई सारे खैश मिल जाएगा उनको भी डिलेट करें ठीक है कि इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा बेतरी एंड डिवाइस कियर करना है optimize नाव पर क्लिक करना है उसके बाद सारे बेटरी अप्टिमाइस हो जाएगा 100% आपका यहाँ पर बेटरी जो है वो सेट हो जाएगा ठीक है उसके बाद बेटरी पर जाएए more setting पर क्लिक करें fast charging का option है तो fast charging को enable कर दे ठीक है तो fast charging को enable कर दे और adaptive battery इसको भी enable कर दे तो इस तरह के से दोस्तों आप यहाँ पर थोरा सा अपना बेटरी को optimize करके safe कर सकते तो इस तरह के से दोस्तों आपका जो battery slow problem ह वो काफी हद तक fix हो जाएगा सारी साथ दोस्तों यहाँ पर जब हम software update नहीं करते हैं तब दोस्तों हमें problem आ जाते तो उसके लिए दोस्तों आपको जाना है software update में and then दोस्तों आपको यहाँ पर software इंस्टॉल करना है तो फिर को अपडेट करना है और दोस्तों इस से आपका बेटरी स्लो चार्जिंग प्रॉब्लेम फिक्स हो जाएगा तो यह सारे सॉलुशन्स आप कर सकते हैं सारे साथ में दोस्तों जो भी मैंने आपको रिजिन बताए उसमें भी आपको ध्यान देना है लेकिन दोस्तों यह पर मानने जिए आपने सारे सॉलुशन करके देखा फिर भी प्रॉब्लेम सॉल्फ नहीं हो रहा है तो एक वर आप अपने मुबाइल को फेक्टुरी डिटा रिसेट कीजिए उसके लिए जेनरल मेनेश्मेंट पे जाना है और आपको रिसेट का इसके बाद भी ना हो तो आप किसी भी टेक्निशन के पास या फिर सर्वेस सेंदर के पास जाके अपने प्रॉब्लिम को फीज कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों आपका बेटरी आपकर खराब हो चुका है या तो फिर आपका चार्जिंग जो पीन रहते हैं वो खराब हो चुक थार वो में माथ बाद और खरावी सेंदर का तिर सकते हैं क्या क्योंक लய्क बे कर दोकि क्या उत्का टूत कर वकूब्लिम कायोकर सकते ही सिर्फ काराब हैं वह बीम के को पास ते लिए अरावेशन को यह चुवर ते